Hello friends, welcome to Shreeji boutique. अब हम Anarkali suit की stitching करेंगे। इसकी कटिंग हमने कर ली है। अगर आपने इसकी कटिंग की वीडियो ना देखी हो तो आई बटन पर क्लिक करके इसकी कटिंग की वीडियो देख सकते हैं।
ये जो हमने प्लेटों का निशान यहाँ पे लगाया है वही निशान हम पहले सब चारों तरफ लगा लेंगे। फ्रंट और बैक दोनों तरफ ये निशान आ जाएंगे इसमें। अब हम पहले इसके फ्रंट को ज्वाइंट कर लेते हैं। जो हमने सेंटर का कट लगाया है इसमें और इसमें, इसको हम मिला के इस तरीके से तब इसमें हम रफ सिलाई देंगे। अब इसकी प्लेटों के लिए यहाँ पे हम रफ सिलाई लगाएंगे। अब इसको इस तरीके से उठा के यहाँ से इसमें हम प्लेट डाल देंगे।
ये दोनों प्लेटें हमने इसमें डाल दी हैं। अब हम इसके नेक को तैयार करेंगे। यहाँ पे नेक जैसे कि हम इसका ढाई इंच पे रखेंगे यहाँ पे इतना, तो यहाँ पे हम इसके कटिंग कर लेंगे इस तरीके से। और ये नेक हमने तैयार कर लिया है इसका। यहाँ ऐसे कटिंग करके इस, इसको इसके ऊपर रख के हम सिल देंगे। अब अब इसको हम यहाँ से कटिंग कर लेंगे हाफ हाफ इंच के गैप में। यहाँ पे हम इस सिलाई को बचाते हुए कट कट लगाएंगे इसमें। अब इसको यहाँ से इस तरीके से पलट लेंगे और यहाँ पे सिलाई लगाएंगे इसके किनारे पे। ये इसका फ्रंट पार्ट तैयार हो गया। अब हम इसका बैक पार्ट तैयार कर लेंगे इसी तरीके से। हमने ये योक का फ्रंट और बैक तैयार कर लिया है। अब हम इसकी कलियां जोड़ लेंगे। ये कलियां हैं हमारी, ये लाइनिंग वाली कलियां, पहले हम इनको जोड़ लेते हैं। जैसे कि डबल कली है हमारी, ये इस तरीके से इस पे हम सिंगल वाली कली को जोड़ लेंगे दोनों तरफ इस तरीके से। ये तिरछे वाला हिस्सा हम इसके साथ इस तरीके से रख के जॉइंट लगाएंगे।
इसी तरीके से हम इसके दूसरी तरफ जॉइंट लगाएंगे, ये सिंगल कली का। ये एक तरफ की कलियां तैयार हो गई हैं। अब हम दूसरी तरफ की कलियां तैयार कर लेते हैं। जैसे हमने उसमें ये डबल जो हमारी ये कली है इसके दोनों तरफ हमने जॉइंट लगाया था सिंगल कली से, इस तरीके से हम इसमें भी लगा लेंगे। ये हमने कलियां सिल ली हैं। अब इसको हम नीचे से फोल्ड कर लेंगे।
ये अनारकली की लाइनिंग की कलियां तैयार हो गई हैं। अब हम सूट की कलियां तैयार कर लेते हैं इसी तरीके से जॉइंट लगा के। ये हमने इसकी सारी कलियां जोड़ ली हैं और इसमें सब में इंटरलॉक भी हमने कर ली है। अब हम इसमें जो हमारी ये वाली कलियां हैं लाइनिंग वाली, इसको हम इसमें इस तरीके से अटैच कर लेंगे। जिस तरीके से हमने ये जॉइंट किया है इसी तरीके से हम इसमें भी जॉइंट कर लेंगे। फ्रंट और बैक दोनों हमारे ये तैयार हो जाएंगे। अब हम इनको योक के साथ अटैच कर लेंगे। जो हमने योक योक तैयार की है उसके साथ अटैच कर लेंगे। पहले योक के बीच में हम एक कट लगा लेते हैं इस तरीके से, और एक कट हम इसमें लगाएंगे। अब इस कट के साथ इस कट को इस तरीके से मिला लेंगे और इसके ऊपर इसको स्टिच करेंगे।
इसी तरीके से हम दूसरी तरफ भी अटैच कर लेंगे।
ये हमने इसके फ्रंट और बैक दोनों जोड़ लिए हैं। अब इसमें हम स्लीव्स लगा लेते हैं और इसको तैयार करने के बाद इसका फाइनल लुक दिखाएंगे। अब
ये Anarkali suit तैयार होने के बाद इसका फाइनल लुक है। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।